Let's do question number third of exercise 5D that is fraction. Question number third is convert 1 upon 4, 5 upon 8, 7 upon 12 and 13 upon 24 into like fraction. अब हमें इन चारों को like fractions में convert करना है तो हम पहले अपनी fractions लिख लेते हैं 1 upon 4, 5 upon 8 and 7 upon 12 and 13 upon 24. अब आपने last question हर chapter का शुरू के 2-3 questions जरूर देखिएगा उसमें concept पता चलता है कि कैसे निकाला, right? अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, इनके denominators different है, like fraction होने के लिए same होने चाहिए तो हम इसका LCM निकाल लेंगे, तो सारे values जितनी भी denominator में हैं, वो सारी हम LCM निकाल लेंगे उन सबका, तो अब देखिए, ये किस से जाएगा, ये सब सबसे पहले 2 से divide करेंगे, तो 2-2s are 4, 2-4s are 8, 2-6 are 12, 2-12 are 24, देखिए, 2-2s are 4, 2-4s are 8, 2-6 are 12, 2-12 are 24, again 2 से सारे numbers divide हो रहे हैं, तो 2 से 2-1s are 2, 2-2s are 4, 2-3s are 6, and 2-6 are 12, अगें देखिए, 2 से कौन-कौन से numbers divide हो रहे हैं, 1-as-it-is, 2-1s are 2, 3 divide नहीं होगा, तो as-it-is लिख दिया, 2-3s are 6, अब 3 से divide होएंगे सारे numbers, तो 1-as-it-is, जो divide नहीं होता, as-it-is उतार देते हैं, 3-1s are 3, 3-1s are 3, तो LCM कितना आ गया हमारा, LCM आ गया, 2 x 2 x 2 x 2 x 3, तो य 24, हमारा LCM आ गया है, 24, इसका मतलब denominator में हमें 24 लाना है, तो अब 1 upon 4 को किस से multiply करूँ कि 24 हो जाए, तो 4 को हमें पता है, 4 को हमेंने किस से multiply करना है कि 24 हो जाए, 6 से, तो हमने उपर नीचे 6 से multiply कर दिया, तो या गया, 6 1s are 6, 6 4s are 24, अब इसी तरीके से ये देखे, 5 upon 8 को देखे, अब 8 को किस से multiply करें कि 24 आ जाए, ओवियसली 3 से, तो हमने उपर नीचे 3 से multiply कर दिया, तो ये कितना है गया, 5 3s are 15, 8 3s are 24, अब देखे, 7 upon 12 है, तो हमें पता है, 12, 2s are 24 होता है, तो उसी 2 से उपर भी multiply कर दिया, तो ये आ गया, 14 upon 24, अब similarly, 13 upon 24 को नीचे denominator में 24 ही है, तो किसी से भी multiply करने की जहतनी है, आप चाहें तो 1 से multiply करके दिखा सकते हैं, and 13 upon 24, एक चीज हमेशा याद रखिएगा, जस सीक्वेंस में ये है, उनकी वैल्यूज भी उसी सीक्वेंस में आनी चाहें, लाइक, 1 upon 4 की सबसे पहले value, 6 upon 24 थी, तो वो लिखी, 5 upon 8 की second value थी, तो 5 upon 8 की 15 upon 24 थी, तो वही लिखी है, 3rd में 7 upon 12 की value थी, वही लिखी है, और last में 13 upon 24, ये हमेशा धिहान रखिए, सीक्वेंस सेम होना चाहें, जो कोश्चन में था, answer, let's do question number 4th of exercise 5D, that is fraction, question number 4th is, fill in the placeholder with the correct symbol, greater than or less than, हमें greater than or less than निकालना है, तो कैसे करेंगे, अब देखे, 8 upon 9 and 5 upon 9, 8 upon 9, देखे, नीचे के denominators अगर आप देखेंगे, तो same है, जब भी same denominators होते हैं, तो बड़ी digit वही होती है, fraction की, जिसमें उपर वाला बिग होता है, like, यहाँ पर देखेंगे, 8 है, यहाँ पर 5 है, तो हमें पता है, 8 बड़ा होता है, 5 से, तो 8 upon 9 बड़ा हो गया, 5 से, तो यह greater हो गया, मैं एक बार और पताती हूँ, जब भी like fraction हो, same denominator हो, तो उपर वाली value, जिसकी भी वड़ी होगी, उसी तरफ greater than का sign लग जाएगा, तो यहाँ पर 8 बड़ा था, तो इसलिए 8 greater than हो गया, इसी तरीके से अब देखें, 9 upon 10 और 7 upon 10 में, 10, 10 हैं, दोनों like fraction है, 10, 10 हैं दोनों तरफ, like fraction है, 9 बड़ा होता है, तो 9 की तरफ हम greater than का sign लगा देंगे, अब इसी तरीके से 3rd पार्ट देखते हैं, 3 upon 7, 6 upon 7, दोनों like fractions हैं, तो हमारा numerator में 6 बड़ा होता है, तो हमारा यहाँ आगया, sign, 6 upon 7 is greater than 3 upon 7, अब next पार्ट देखिए, 15 15 है, like fraction है, अब 11 बड़ा होता है, 8 से, तो यह 11 upon 15 greater होगे, 8 upon 15 से, 5th पार्ट देखिए, 6 upon 11, 5 upon 11, 11 11 है, दोनों के denominator, और हमें पता है, numerator की value 6 बड़ा है, 5 से, तो 6 upon 11 बड़ा होगया, 5 upon 11 से, अब इसी तरीके से देखिए, 11 upon 20, 17 upon 20 है, तो हमें पता है, 17 बड़ा होता है 11 से, तो यह greater than होगया, 17 upon 20 greater than होगे, 11 upon 20 से, आंसर,